मार्केट में गाजर आते ही हर घर में halwa बनाने की तैयारी होने लगती है। बिल्कुल शादियों में बनने वाले halwa जैसे रेस्टोरेंट या ढाबे में बनते हैं उस तरीके से बनाएंगे। स्वादिष्ट इतने कि मुंह में जाते ही घुल जाएगा। इसे बनाना बहुत आसान है, सिर्फ पाँच से दस मिनट में बनके तैयार हो जाएगा और स्वाद ऐसा कि आप ज़िंदगी भर भूल नहीं पाएंगे। इसे बनाने के लिए एक पैन में दो टेबल स्पून घी डालेंगे। देसी घी का स्वाद ही कुछ और रहता है इस गाजर के हलवे में। और हाँ, गाजर के halwa जब इस तरीके से घस के डालें यानी कद्दूकस करके डालेंगे ना और इसे बनाएंगे तो इसका फ्लेवर, इसका टेस्ट वाह वाह क्या कहना है। तो एक किलो हमने गाजर को कद्दूकस कर लिया है। बारीक कद्दूकस करेंगे, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। जब थोड़े थोड़े रह जाते हैं खाने में स्वादिष्ट लगते हैं। तो इस तरीके से हमने बारीक गाजर को घस लिया है यानी कि कद्दूकस कर लिया है। और इसे गाजर को हमें घी में कम से कम छः से सात मिनट तक बढ़िया से भून लेना है। घी के साथ जितना अच्छे से आप भूनेंगे ना उतना ही स्वादिष्ट आपका halwa बनके तैयार होगा। तो बढ़िया से हमें इसे मिला लेना है। पैन को कवर कर दें और दो से तीन मिनट के लिए गैस को स्लो करके छोड़ दें। दो से तीन मिनट के बाद इसे चेक करेंगे। देखिए गाजर जो है हल्का हल्का भूनने लगा है और थोड़ा कम हो गया है तो इसमें दूध डालेंगे। दूध हमने दो कप लिया है, कप से नाप के लें। एक किलो गाजर के लिए दो कप दूध डालें और दूध आप फुल फैट यूज करें जिससे कि आपको मावा कम डालने की ज़रूरत पड़ेगी और ये halwa जो है वो दोगुनी टेस्टी बनेगी। बढ़िया से इसी तरीके से मिला लेते हैं और इसके बाद हमें दूध के साथ हमें ड्राई होने तक इसे पकाना है। तो इसी तरीके से चलाने के बाद पैन को कवर कर दें और छः से सात मिनट के लिए छोड़ दें, गैस को धीमी करें। इसके बाद छः से सात मिनट के बाद हम इसे चेक करेंगे और बीच-बीच में चेक करते रहेंगे जिससे कि दूध हमारा कम हो जाएगा तो गाजर नीचे से जलने की संभावना रहेगी। तो इस तरीके से हमें चेक करते रहना है, चलाते रहना है और गाजर का कलर देखेंगे धीरे-धीरे जो है डार्क रेड होने लगता है। तो अभी हमने पैन को कवर करके चार मिनट के लिए और छोड़ दिया है और देखेंगे तो दूध बढ़िया से सोक कर लिया है, गाजर बढ़िया से सॉफ्ट हो गया है यानी कि पक गया है। और अभी आपको अभी की चीनी डालने की ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि दूध हमारा जो है अच्छे से पक गया है और गाजर भी हल्का सॉफ्ट हो गया है। और गाजर का कलर देखिए बिल्कुल एकदम अलग हो गया है। जब आप इसमें चीनी डालेंगे तो इसका कलर धीरे धीरे रेड होना चालू हो जाएगा। तो हमने एक किलो गाजर के लिए एक कप चीनी डाला है। एक कप चीनी एकदम परफेक्ट होता है एक किलो गाजर के लिए। तो बस इसे हमने चीनी डालने के बाद बढ़िया से मिला लेना है। और जब हम चीनी डालते हैं गाजर में तो ये धीरे धीरे लिक्विड होने लगता है कि चीनी पानी छोड़ता है। तो बस इसी तरीके से हमने चलाने के बाद बढ़िया से सात से आठ मिनट के लिए हमने पैन को कवर करके छोड़ दिया था। यहाँ पे गैस को स्लो रखा है और बस हमारी गाजर देखिए धीरे धीरे ड्राई होने लगे हैं, मतलब चीनी जितना भी पानी छोड़ा था सब सोख कर लिया है। इसमें इलायची का पाउडर डालेंगे और ड्राई फ्रूट। इलायची का पाउडर हलवे में बहुत स्वादिष्ट लगता है और gajar ka halwa बिना ड्राई फ्रूट के तो अधूरा है। तो आप इसमें ड्राई फ्रूट अपने मनपसंद का डाल सकते हैं, काजू या बादाम। हमने छोटे छोटे टुकड़े में कट करके इसे डाला है। सात से आठ मिनट के लिए फिर से हमने कवर करके छोड़ दिया था, गैस को स्लो रखा था। उसके बाद ये gajar ka halwa तैयार है। जब आपको लगे gajar ka halwa बन गया है तभी इसके ऊपर से आप मावा डालें।
तो ये हमने घर पे बनाया था मावा, जिसमें हमने थोड़ा सा इसमें मावा डाला है करीबन 100 ग्राम, और इसे बढ़िया से मिला लेना है। थोड़ा सा हमने मावा रख लिया है ऊपर से डेकोरेशन करने के लिए। तो बस हमने halwa को में मावा डालना है और इसे इसी तरीके से बढ़िया से मिक्स कर लेना है, जिससे सारे हलवे में हमारा मावा का फ्लेवर आ जाए। और आप अगर Cooker में बना रहे हैं तो ये फ्लेवर आपको नहीं मिलेगा जो कि कढ़ाई में मिलता है। यहाँ पे सुंदापन आता है, खाने में इतनी स्वादिष्ट लगते हैं gajar ka halwa, तो आप कितना भी Cooker में बना लो लेकिन कढ़ाई का स्वाद नहीं मिलेगा। तो हमने पैन को कवर कर दिया है और 3 से 4 मिनट के लिए छोड़ दिया था। अगर आपको gajar ka halwa और भी ज़्यादा स्वादिष्ट बनाना है तो मेरे तरीके से ज़रूर बनाइएगा। इसके हमें बढ़िया से मिला लिया है, गाजर बिल्कुल सर्व करने के लिए रेडी है। इसके ऊपर से 1 चम्मच देसी घी डाल दीजिए मिलाने के बाद, और फिर इसका गाजर का हलवे का स्वाद एकदम दोगुना हो जाएगा। वैसे घी, देसी घी आप किसी भी रेसिपी में डालिए वो तो स्वादिष्ट बनाता ही है। तो इसके ऊपर से 1 चम्मच देसी घी हमने डाल दिया है और इसे बढ़िया से मिला लेंगे। गैस को हमने बंद कर देंगे, इसके बाद इसे सर्व करेंगे। तो बहुत ही स्वादिष्ट gajar ka halwa हमारा बनके तैयार है। गैस में बता दूँ, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा जिससे और भी मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। और हाँ, इसे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा। हमने इसे कवर को कवर कर दिया था 5 मिनट के लिए और इसके बाद ये हल्का ठंडा हो गया है। इसके बाद हमने सर्व किया है gajar ka halwa. हल्का गुनगुना खाइएगा, वाह वाह करते रह जाएंगे। बहुत ही स्वादिष्ट है, हल्का सा क्रंच है गाजर का और इतना प्यारा फ्लेवर, इतना टेस्टी स्वादिष्ट कि हमारे घर खा के सब लोग उंगलियां चाटते रह गए। और मेरी गारंटी है कि अगर आप एक बार बना लेंगे इस तरीके से तो बार-बार इसी तरीके से बनाएंगे, बाकी सारे तरीके भूल जाएंगे। तो बस हमने इसे प्लेट में सर्व किया है और ये halwa रेडी है खाने के लिए। ऊपर से हल्का सा हमने डेकोरेट कर दिया है ड्राई फ्रूट और मावा से। लीजिए, स्वादिष्ट halwa तैयार है बनके। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगेगी।